बॉलिवुड इंडस्ट्री के लेटिस्ट हार्थ्रॉप कार्तिक आर्यन की काफी फैन फॉलोविंग बन गई है कार्तिक आर्यन बॉलिवुड के राइजिंग स्टार है और आजकल हर दूसरी फिल्म में आपको कार्तिक ही नजर आएंगे वेल नेशन के इस रीसेंट हार्थ्रॉप का है हैपी बर्थडे और आज इनके जनम दिन के मौके पर हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं कार्तिक आर्यन के लाइफ से जुड़ी कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्स क्या आपको पता था कार्तिक आर्यन का असली नाम कार्तिक आर्यन नहीं था बलकी कार्तिक तिवारी था इंडस्ट्री में अपनी एक अलग पहचान बनाने के लिए गौालियर के कार्तिक ने अपना सरनेम बदल दिया नमब टू, बॉलिवूड इंडस्ट्री में तहल का मचाने वाले कार्तिक एक समय पर नासा में काम करना चाहते थे कार्तिक ने बायो टेक्नोलजी में बी टेक किया है और वो एक साइंटिस्ट बनना चाहते थे नमब टू, भले ही कार्तिक ने एंजिनियरिंग की है पर एंजिनियरिंग करना उनका खुद का चॉइस नहीं था कार्तिक के पेरंस चाहते थे कि वो मेडिकल साइंसेज में अपना करियर परस्यू करे पर financial constraints के वज़ह से कार्तिक को एंजिनियरिंग करना पड़ा नमब फोर, कार्तिक के लाइफ में कुम्द के मेले वाला इंसिडन सच में हुआ था जब वो महस चार साल के थे तब वो डेली के करोल बाग मार्केट में गुम गए थे और फिर चार घंटे बाद जाकर काफी ढूनने के बाद कार्तिक अपने मॉम डाट को मिले नमब फाइफ, छोटे नवाब की बेटी सारा अली खान को कार्तिक पर क्रश है ये तो सब को पता है पर जो बाद सब जानना चाते हैं वो ये है कि आखिर कार्तिक सच में किसे डेट कर रहे है हाला कि हर वक्त रूमा जाते हैं कि कार्तिक अनन्या पांडे को डेट कर रहे है और इससे पहले नुश्रद भरुचा के साथ भी उनके लिंक अप की खबरे आ रही थी मगर अगर sources की माने तो कार्तिक allegedly date कर रहे है Canadian model Dimple Sharma को No.6 कार्तिक को उनकी girlfriend ने dump कर दिया था जब उन्होंने acting की दुनिया में कदम रखा No.7 कार्तिक आरियन Bollywood के संसकारी लड़के हैं वो ना smoke करते हैं और ना ही drink और तो और वो pure vegetarian भी है No.8 कार्तिक आरियन एक dedicated actor है हलाकि कार्तिक एक pure vegetarian है पर फिर भी आकाश वानी फिल्म में अपना वजन बढ़ाने के लिए कार्तिक ने हर दिन 25 अंडे खाये थे No.9 कार्तिक एक उन्दा actor होने के साथ साथ एक बहतरीन sports person भी है वो excellent football and tennis player है In fact, college के दिनों में कार्तिक gaming में इस कदर व्यस थे कि उन्होंने अपना college भी बंक किया हुआ है gaming के चक्कर में No.10 एक समय पर कार्तिक अपने 12 flatmates के लिए खाना बनाया करते थे पैसे कमाने के लिए No.11 कार्तिक acting के साथ साथ अच्छा लिखते भी है वो काफी अच्छी poetries लिखते हैं और कहानिया भी इसलिए वो एक दिन अपनी किसी कहानी पर आधारित फिल्म बनाना चाहते है No.12 क्योंकि कार्तिक वेजिटेरियन है इसलिए पीटा ने उन्हें पीटा इंडिया उस हौटस्ट वेजिटेरियन का टाइटल दिया है तो ये थी कार्तिक आरियन के लाइफ से जुड़े कुछ इंट्रेस्टिंग फाक्स We wish this cute boy of Bollywood a very happy birthday Bollywood a television के मसालिदार updates और spicy gossips के लिए like, share और subscribe करे हमारे चैनल फिल्मी ड्रामा को